22 जनवरी को होने जारा योध्या में शिराम जी की प्रतीमा के प्राण प्रतिष्ठा को लेकर देश के विए शच्वी प्रधान मंदी जरेंद मोदी ने देश के सभी मंदीरों में स्वच्छता अभियान चलाने की अपिल की है जिसके फ्रस्वरूप नगरपाली का प्रिष्ठ जामुल की अध्यक्ष ने पूरे वार्ड में महा स्वच्छता अभियान प्रधान सेवकों की टिम बना कर चलाया है देश की प्रधान मंदी निरेंद मोदी ने 14 जनवरी से 22 जनवरी आविध्ध में होने वाले शिराम नल्ला की प्रतीमा के प्रान प्रतिष्ठ तक देश के सभी मंदीरों और आसपास के हिलाकों में महा स्वच्छता अभियान चलाने का आग्रह किया है और इसे सफाय बनाते हुए नगरपाली का परिशद जामुल की अध्यश इस्वर सिंग ठाकूर ने पूरे पाली का परिशद शेत्र में सघन सफाय अभियान प्रारम भी कर दिया है और जहां ज़रुत पढ़ती है वेस्वेम भी फावडा लेकर उतर जाते हैं स्वच्छता का संदेश देने इस महा सफाय अभियान के लिए इश्वर सिंग ठाकूर ने प्रधान सेवक टीम का गठन भी किया है टीम टत्ति दिन हर वाट के हर महले में जाकर वरिह दरूप से सफाय अभियान करना चालू भी कर दी है बतादे जामुल परिशत शेतर में चल रहे महा सफचता अभियान में जामुल पाली का परिशत के कर्मचारियों और अधिकारियों का भी योगदान दिखाई दे रहा है जामुल में हमने जैसे ही मोदी जी ने आववान किया कि स्वक्ष भारत मिसन के तहत जो राम लला जी का 500 वर्स बाद स्थापना होने जा रहा है तो सफाई की अभियान 14 जनवरी से लेके 22 जनवरी तक तो उसी के ताथ हमने यहां जामुल नगर पालिका छेत्र में हमने एक टीम गठन की है प्रधान सेवक जामुल नगर पालिका की उसके ताथ हम हमारे पूरे जितने कारे करता है जन प्रत्नी धी हम सारे लोगों ने मिलकर हर वाट से सफाई हर मंदीर को सफाई करने का हरवाट को सफाई करने का एक बीड़ा उठा है जो ये प्रधान सेवक की टीम है लगा ताद 22 तारीक बुले मोदी जी लेकिन हम चाहते हैं कि ये टीम प्रधान सेवक की टीम पर्मा नेंट हर वाड़ों में जाके मिले लोगों का समस्य सुने और हमने चौदा जनवरी से जो चालिक किया है बीड़ा उठा है वो कंट्यू ने एक प्रोग्राम के ताद चलते रहेगा और हमारे जब तक जामूल की व्यवस्ता सुचारू रूप स यहां जामूल में व्यवस्ता बने लेकिन किसी ना किसी कारण चाहे वो उपर से लाइन अप हो हमको दो साल में जो काम करने की इक्षा थी वो उस ततपरता से नहीं हो पाया और मुझे आसानी पूरा यकीन है कि आज जो हमारी सरकार आई भारती जनता पार्टी की सरकार और इसी बीच पाली का अध्यक्ष प्रति दिन वाडवासियों से मुलाकात कर रहे हैं और इसी मुलाकात में उन्हें पता चला कि पाली का परिशद जामूल के कुछ अधिकारी करमचारी आज भी भस्ताचार को खुले आम बढ़ावा दे रहे हैं जिस पर नाराजी जताते हु पाली का अध्यक्ष इसवर सिंग्धाकूर ने साफ शब्दों में अधिकारीयों करमचारीयों को खरी खोटी सुनाते हुए कह दिया है कि अब ऐसा कुछ भी नहीं चलेगा जिससे जामूल की जनता हैरान और परशान हो जो यहां नगरपालिका में अव्यवस्था की वातवरन बनी हुई है ब्रस्टा चार का एक अड़्डा बन हुआ है अब ये ब्रस्टा चार जामूल में नहीं होगा मैं जितने भी ब्रस्ट प्रकार के करमचारी और अधिकारी है उनको सम्झाना चाहता हूं कि वो अब नहीं रहेगा आप सभी लोग मेरा साथ और जामूल की व्यवस्था बनाने में सभी योगदान दे मैं आम जनता मेरे जामूल के जनता जनार्दन से भी निवेदन करना चाहूंगा ये हमारी अकेरे की जुम्मेदारी ने जामूल की व्यवस्था बनाने में मैं समझ ज मेरे साथ में हो जामुल की ववस्था बनाने में आपका बहुत बड़ा युगान हो यहीं मेरी आप सभी जन्ता जनानादन से निवीदन है रौप एक्षा है। जामुल पाली का परिशत अध्यश इश्वय सिंग ठाकुर द्वारा बनाए गए। प्रधा सेवक टिम द्वारा किया जा रहा है। संतो शर्मा की रिपोर्ट संतो शर्मा है। संतो शर्मा कि रिवीदन हैैं